नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पीपीओ नंबर के बारे में। अगर आप एक पेंशनर्स हैं, ईपीएफओ के मेंबर हैं, आपको ईपीएफओ की तरफ से यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की तरफ से आपको पेंशन मिलती है ईपीएस 95 पेंशन स्कीम के तहत, या फिर आप किसी भी कारण से अपना पीपीओ नंबर यानी कि पेंशन पेमेंट ऑर्डर नंबर जानना चाहते हो, पता करना चाहते हो, आपको अपना पीपीओ नंबर नहीं पता, तो कैसे आप पता कर सकते हो। दो तरीके आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लाइव कैसे आप पता कर सकते हो घर बैठे ऑनलाइन, कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। पीपीओ नंबर से वो अपनी पेंशन से संबंधित जो है सारी जानकारी ले सकते हैं, पेंशन की हिस्ट्री चेक कर सकते हैं और पीपीओ नंबर के माध्यम से अपनी पेंशन को जो है ट्रैक भी कर सकते हैं। तो अगर आप भी जो है अपना पीपीओ नंबर जानना चाहते हो, कैसे पता करते हैं, आपको पता नहीं है, तो ये वीडियो देखने के बाद आप जो है खुद का निकाल सकते हो और दूसरों की भी हेल्प कर सकते हो। तो वीडियो पूरी देखना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में या फिर जो है कंप्यूटर में कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। और आपको जो है सर्च बार में आपको सर्च करना है ईपीएफओ। ईपीएफओ जब सर्च करेंगे तो ईपीएफओ की जो ऑफिशियल वेबसाइट है E P F India dot G O V dot I N ये आ जाएगी, इसको ओपन कर लेना है। जब ईपीएफओ की वेबसाइट ओपन हो जाए तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेंशनर्स पोर्टल का। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर पेंशनर्स पोर्टल ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो जो पेंशनर्स का जो पोर्टल है वो आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। बाकी इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे उस लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने जो है ये पेज आ जाएगा और यहाँ पर देख सकते हो welcome to pensioners portal. अब यहाँ पर कैसे पीपीओ नंबर पता कर सकते हो, तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नो your पीपीओ नंबर। तो ये जो ऑप्शन है नो your पीपीओ नंबर, इस पर आपको क्लिक करना है। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है दो ऑप्शन मिलेंगे। आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है, जिस अकाउंट में आपकी पेंशन आ रही है उससे आप पता कर सकते हो, या फिर आपके पास जो मेंबर आईडी रहती है ना, जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है, उससे भी आप पता कर सकते हो। दो तरीके हैं यहाँ पर अवेलेबल। तो अगर आपके पास पीएफ मेंबर आईडी नहीं है, सिंपल बैंक अकाउंट नंबर है, जिस बैंक में आपकी पेंशन आ रही है तो उस अकाउंट नंबर से भी आप पता कर सकते हो। कैसे करना है, देखिए बैंक अकाउंट नंबर सर्च, ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है अकाउंट नंबर, पूरा बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। जब यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन कर दें, उसके बाद यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे कुछ सेकंड के लिए, 5-10 सेकंड के लिए आपको वेट करना है और जैसे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा तो इस तरह से मैसेज आ जाएगा। देख सकते हो details as per bank account number.
जो आपने बैंक अकाउंट नंबर दिया है उसके अनुसार यहाँ पर डिटेल आ गई है। यहाँ पर जो है आपका पीपीओ नंबर रहता है, तो यहाँ पर देख सकते हो पीपीओ नंबर यहाँ पर आ गया है और यहाँ पर जो है मेंबर आईडी आ गई है। जब आप पीपीओ नंबर सर्च करेंगे तो आपकी जो पीएफ मेंबर जो आईडी रहती है वो भी यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर जो है पीपीओ नंबर आ गया, यहाँ पर मेंबर आईडी आ गई और यहाँ पर पेंशनर्स का जो भी नाम रहता है उसका नाम यहाँ पर आ गया है। और यहाँ पर जो है पेंशन टाइप, यानी कि आपको जो पेंशन मिल रही है वो रिटायर हो गए हैं तो पेंशन मिल रही है या फिर जो भी है यहाँ पर उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पर पेंशन टाइप में जो है यहाँ पर इनका आ रहा है सुपरएनुएशन, यानी कि ये रिटायर हो गए हैं, सेवानिवृत्त हो गए हैं तो इनको पेंशन मिल रही है। तो इस तरह से आप जो है अपना पीपीओ नंबर पता कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो है कंप्लीट डिटेल आ जाएगी। अब यहाँ पर जो है क्लियर कर देते हैं। अब यहाँ पर मैंने जो है क्लियर कर दिया है। अब जो है बैंक अकाउंट नंबर से कैसे पता करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब मेंबर आईडी से कैसे पता करना है तो यहाँ पर देखिए M E M I D search, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मेंबर आईडी यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो है स्टार्टिंग जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसके स्टार्टिंग के जो टू डिजिट रहता है वो स्टेट को जो है रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर जो भी आपका एपी दिखा रहा है या फिर डीएल दिखा रहा है स्टार्टिंग से, या फिर जीजे दिखा रहा है, या फिर जो है एचपी दिखा रहा है, एचआर दिखा रहा है, या फिर जो है डब्ल्यूबी दिखा रहा है, डब्ल्यूबी मतलब वेस्ट बंगाल हो गया, यहाँ पर यूके उत्तराखंड हो गया, पीयू मतलब पंजाब हो गया, पीबी का मतलब पंजाब हो गया, यहाँ पर एचआर का मतलब हरियाणा हो गया। तो आपकी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसमें स्टार्टिंग के दो डिजिट जो भी है वो अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर देखें इस पर जो है डिस्ट्रिक्ट का जो कोड रहता है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, आपकी पीएफ मेंबर आईडी में मेंशन रहेगा। जब यहाँ पर मेंशन कर दें उसके बाद यहाँ पर आपको जब स्टेट डिस्ट्रिक्ट का कोड सेलेक्ट कर लें उसके बाद तो यहाँ पर आपको जो है सेवन डिजिट का जो है नंबर मेंशन करना है। आपकी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसमें जो है सेवन डिजिट की जो एस्टेब्लिशमेंट आईडी रहती है वो यहाँ पर आईडी आपको मेंशन करनी रहेगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है ट्रिपल जीरो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो है कंपनियों का जो एक्सटेंशन जो कोड रहता है वो यहाँ पर मेंशन करना रहता है, बट मोस्ट ऑफ केस में कंपनियों का जो एक्सटेंशन जो कोड है वो रहता नहीं है। तो यहाँ पर अगर आपकी पीएफ मेंबर आईडी में एक्सटेंशन कोड मेंशन है तो मेंशन कर दीजिए यहाँ पर, अगर नहीं है तो यहाँ पर जो ट्रिपल जीरो मेंशन है वही छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपनी पीएफ मेंबर आईडी मेंशन करनी है। आपका जो पीएफ मेंबर आईडी का जो लास्ट का जो सेवन डिजिट नंबर रहता है वो यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है। जब यहाँ पर मेंशन कर दें उसके बाद यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपकी जो डिटेल आ जाएगी, details details as per member ID number, यहाँ पर आपका जो पीपीओ नंबर रहेगा और यहाँ पर आपकी जो मेंबर आईडी मेंशन रहेगी, कंप्लीट मेंबर आईडी आ जाएगी यहाँ पर। और यहाँ पर जो है पेंशनर्स का जो है नाम रहेगा, जो भी नाम रहता है, ठीक है, यहाँ पर पेंशनर्स का नाम रहेगा। और यहाँ पर पेंशन टाइप, यहाँ पर किस तरह की उसको जो है पेंशन मिल रही है, रिड्यूस पेंशन मिल रही है, पर रिटायरमेंट पेंशन मिल रही है, जो भी है यहाँ पर दिखा देगा। जैसे कि इनका जो है सुपरएनुएशन दिखा रहा है, यानी कि ये रिटायर हो गए, सेवानिवृत्त हो गए हैं, तो इनको रिटायरमेंट की जो है पेंशन मिल रही है। तो इस तरह से आप जो है अपने बैंक अकाउंट नंबर के माध्यम से या फिर आपके पास पीएफ मेंबर आईडी है उसके माध्यम से आप जो है अपना पीपीओ नंबर पता कर सकते हो।
मैंने आपको जो कंप्लीट जानकारी दे दी और आपको दिखा भी दिया। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जो है पाँच सात सेकंड लगेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय, अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.